जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं Ravi Jainguruji आज शनिवार और राहु काल प्रातः नौ बजे से साढ़े दस बजे तक रहेगा। हमें इस बीच में कोई भी नया कार्य आरंभ करने से बचना चाहिए। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले, संबंधों में खिंचाव आ सकता है, जल्दबाजी में निर्णय ना लें। क्या करें? नमो सिद्धाणम की एक माला फेरें। वृषभ राशि वाले, बच्चों के साथ समय व्यतीत करें, खर्च से बचें। क्या करें? ढाई सौ ग्राम लाल मसूर की दाल दान करें। मिथुन राशि वाले, बदन दर्द की शिकायत हो सकती है, दिन अच्छा है। क्या करें? घी का त्याग रखें। कर्क राशि वाले, पुराने संबंधों से फायदा हो सकता है, खान पान पर ध्यान दें। क्या करें? पानी में केसर घोलकर कमरे में रखें। सिंह राशि वाले, अचानक लाभ की प्राप्ति हो सकती है, आय के स्रोत बढ़ेंगे। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का सत्ताईसवां काव्य सत्ताईस बार पढ़ें। कन्या राशि वाले, स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आवश्यकता, अच्छी खबर मिल सकती है। क्या करें? श्री विमलनाथ जी का चालीसा पढ़ें। तुला राशि वाले, व्यापार पर ध्यान दें, दिन साधारण है। क्या करें? ओम ह्रीं श्री aadinath पारसनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। वृश्चिक राशि वाले, विरोधियों पर नजर रखें, कोर्ट कचहरी से बचें। क्या करें? अगर संभव हो तो बुजुर्गों के चरण छूकर आशीर्वाद लें। धनु राशि वाले, मन में प्रसन्नता बढ़ेगी, प्रेम संबंध सुधरेंगे। क्या करें? कबूतरों को दाना डालें। मकर राशि वाले, जल्दबाजी से बचें, लंबी यात्रा पर जा सकते हैं। क्या करें? नौ छोटी इलायची बेदी पर ओम ह्रीं श्री विमलनाथ जिनेन्द्राय नमः बोलकर चढ़ाएं। कुंभ राशि वाले, क्रोध पर काबू रखें, नुकसान की आशंका। क्या करें? ओम ह्रीं श्री मुनि सुव्रतनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। मीन राशि वाले, काम कल पर मत टालें, आलस्य से बचें। क्या करें? दस मिनट का स्वाध्याय करें।
राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखिएगा, व्यवस्था करें अपने आसपास जहां आप बैठते हैं, व्यापार करते हैं, वहां जैस्मिन की खुशबू की व्यवस्था करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो इससे आपका शुक्र ग्रह बलवान होगा और शुक्र ग्रह अगर बलवान होता है तो निश्चित रूप से हमें सुख सुविधा मिलने में काफ़ी सहयोगी बनता है। तो ध्यान रखिएगा, अपने व्यापार के स्थान पर या जहां आप जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, वहां पर जैस्मिन की अगरबत्ती का या खुशबू का प्रयोग करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से एक बड़ा परिवर्तन आपको दिखाई देगा। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है अमोलक चंद जी ने महाराष्ट्र से। लिखते हैं, गुरुजी क्या मैं राजनीति में सफल हो सकता हूँ? मेरा मन बहुत करता है कि मैं व्यापार छोड़कर राजनीति में जाऊं और राजनीति का हिस्सा बनूं। देखिए अमोलक चंद जी, मैं आपको बता दूं, आपको भूलकर भी राजनीति में नहीं जाना चाहिए। आपको अपने व्यापार पर ही ध्यान केंद्रित करना चाहिए। अगर आप अपने व्यापार पर ही ध्यान केंद्रित करेंगे तो यही आपके लिए लाभदायक होगा, क्योंकि आपकी कुंडली में राजनीति का बहुत प्रबल योग नहीं है। तो इसलिए आपको चाहिए कि आप इधर-उधर मन ना भटकाकर केवल और केवल अपने व्यापार पर ही ध्यान केंद्रित करें। आपका मन व्यापार में लगे, इसके लिए दो उपाय हैं। एक तो जब आप व्यापार के स्थान पर पहुँचे तो श्री भक्तांबर स्तोत्र का 28वां काव्य 28 बार पढ़ें और दूसरा एक अच्छी क्वालिटी का पन्ना रतन लेकर सोने में मढ़वा कर बुधवार के दिन गले में लॉकेट के रूप में धारण करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से आपका मन व्यापार में लगेगा और यही आपके लिए लाभदायक है। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। इसी मंगल भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।